नमस्कार, क्या सरकारी नौकरियाँ नहीं दी जा सकती हैं? आखिरकार क्यों सरकारी नौकरी के मुद्दे पे JMM हो या BJP उतनी मुखर नहीं हो पाती है? हालाँकि पड़ोसी राज्य बिहार ने एक रास्ता दिखाया है। ज़्यादातर दर्शकों को ये मालूम है कि लाखों नौकरियाँ बिहार में दी गईं और फिर से जो है लाखों नौकरियाँ प्रक्रिया में है। लेकिन जब झारखंड में सरकारी नौकरी की बात आती है तो वो सिर्फ वादों तक ही सिमट जाती है। हमारे साथ मनोज पांडे हैं और सनी सरद हैं। इस पूरे डिस्कशन में हम लोग चर्चा करेंगे कि आखिरकार क्यों विपक्ष में रहने के बावजूद BJP आक्रामक रवैया नौकरी के मुद्दे पे नहीं अपना पा रही है। सबसे पहला सवाल पांडे जी से ही है। पांडे जी, जिस तरीके का वायदा 2019 में बतौर नेता प्रतिपक्ष हेमंत सोरेन कर रहे थे नौकरी के मुद्दे पे, बाद में जब सत्ता में आए, कोरोना का साल आया और दो साल कोरोना में बीत गया, उसके बाद नियुक्ति वर्ष का भी वायदा किया गया, लेकिन वो जो उम्मीद युवाओं को थी हेमंत सोरेन की सरकार से, वो पूरा होता हुआ नहीं दिख रहा है। और ऐसे में जाहिर सी बात है कि आप खुद देख रहे हैं, सनी भी देख रहे हैं, हम सब देख रहे हैं कि छात्र The Followup के दफ्तर तक भी पहुंच रहे हैं और जेएसएससी और जेपीएससी के कार्यालयों के पास जाकर के घेराव भी कर रहे हैं। स्थिति ऐसी आई कि पिछली दफ़ा जो जेएसएससी कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन हुआ, वहाँ पे एक छात्र ने अपने ऊपर तेल छिड़क कर आग लगाने की भी कोशिश की, लेकिन इन मुद्दों को BJP उस तरीके से आवाज़ नहीं दे पा रही है। क्यों, इसका वजह क्या मानते हैं आप?
उसका वही वजह है, सुपवा हंसे तो हंसे चलनियो हंस देगा। किसके दामन साफ है? सत्ता पक्ष हो विपक्ष हो, आज जो सत्ता में है कल जो विपक्ष में था, सबका तो वही रवैया है। दरअसल होता क्या है, सरकार इतना आगे बढ़ के बोल देती है कि वहां से पीछे घूमना मुश्किल हो जाता है। इस आम आदमी को भी इसको स्थिर से सुनना चाहिए और आपको भी। जब एक तो झारखंड का जो बजट है, उसके बाद उसमें स्थापना मद में जब खर्च देखती है सत्ता में आने के बाद, चूंकि वोट लेना होता है तो फिर आपके सामने है कि हम टीवी भी देंगे, फ्रिज भी देंगे, बिजली भी फ्री दे देंगे, सब कुछ। लेकिन जैसे ही स्थापना मद का खर्च बढ़ता है सरकार के पास, सरकार अपना हाथ खींच लेती है। और जैसे ही जैसे नौकरी निकलेगा, वैकेंसी बढ़ेगी, तो स्थापना मद का खर्च और बढ़ जाता है। तो कोई भी सरकार क्या करती है कि अपना सोर्स ऑफ इनकम जनरेट नहीं करती, जो पैसा रहता है उसी से कर्जा ले लेके। जितने झारखंड भारत में अभी स्टेट हैं और पिछले दो साल तीन साल का अध्ययन कर ले तो एक झारखंड ही है जो अपना डिफिसिएट कम किया, वित्त विभाग ने अच्छा काम किया झारखंड में, इसमें नो डाउट है।
लेकिन क्या है, स्थापना मद में क्या खर्च आता है? मान लीजिए कि कोई नया ब्लॉक बना, कोई नया समाहरणालय बना, नया एसपी ऑफिस बना या कहीं भी, तो उसका भाई स्टाफ का पेमेंट, उसका एसेसरीज का पेमेंट, कुर्सी का पेमेंट, ये सब जो स्थापना मद जो रेगुलर।
लेकिन ये जो टेक्निकल बातें आप बोल रहे हैं और बोल रहे हैं कि गौर से सुनिए, हाँ। इसको आम लोग और ख़ास करके वो युवा जो तैयारी कर रहे हैं और जिनको ये वादों का जो झुनझुना दिया गया था, वो क्यों आपकी बातों को सुने? क्योंकि अब हमने तो इंट्रो में बताया कि बिहार में किस तरीके से नौकरियां दी जा रही है, वहाँ पे भी तो इस तरीके के चैलेंजेज होंगे। तो
नहीं नहीं, आप समझिए, बिहार में कब नौकरी दे जा रही थी, नीतीश कुमार कब से हैं और कब नौकरी मिल रही है, ये भी तो सो, सोचना होगा। बिहार में जब नौकरी नहीं मिली तो क्या डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर खर्च हुए ज़्यादा? सरकार के पास जो पैसा है, सरकार सोर्सेस ऑफ इनकम बढ़ाना नहीं चाहती। जहाँ पे अगर सरकारी कर्मचारी बहाल होंगे तो उनका जो न्यूनतम वेतन है वो तो देना होगा, तो सरकार क्या करती है कि उससे आधे से भी आधे में आउटसोर्सिंग करके काम चलाती है। ये एक उनके दिमाग में हमेशा रहता है। नहीं तो हर सरकार के लिए सरकारी नौकरी देना बहुत ही जरूरी है। झारखंड में तो मान लीजिए कि यहाँ पे अभी स्थानीय नियोजन नीति का एक मसला है, लेकिन बाकी पूरे देश स्तर में देख लीजिए या किसी दूसरे राज्य में देख लीजिए, ये परिस्थितियाँ यहीं उत्पन्न होती है। ये जनता को इसलिए समझना जरूरी है कि अगली बार जो भी सरकार आए आपके पास, आप उनसे ये पूछिए कि अगर मान लीजिए झारखंड में तीन लाख पचासी हजार पद खाली हैं तो आप सोर्सेस ऑफ इनकम और कैसे डेवलप कर रहे हैं, ये बताइए। नहीं तो नौकरी वही है कि हम नौकरी दे देंगे, नौकरी दे देंगे, पर कोई पॉलिसी नहीं होता उनके पास। और जब सरकार आती है तो उनकी प्राथमिकताएं बदल जाती हैं। उनको लगता है कि सड़क बहुत अच्छा होना चाहिए, हर गांव में बिजली होना चाहिए, हर गांव में पानी होना चाहिए, तो वो पैसा तो रुक जाता है, मतलब इधर ध्यान ही नहीं जाता। क्योंकि पहले सरकार क्या करती है कि हम अगर 500 पुलिस की बहाली निकालेंगे तो 500 पुलिस का मान लीजिए 5 करोड़ महीने का अगर खर्च आता है तो वो जोड़ना शुरू हो जाता है वित्त विभाग में, फिर वहाँ पे कुछ ठंडा शिथिल हो जाता है। जब सरकार के पास इनॉर्मस फंड भी रहेगा।
यही सवाल जो सनी से भी पूछ लेते हैं, पांडे जी जो इतना टेक्निकल चीज़ बता रहे हैं, जो इनकी समझ में है, जो बोल भी रहे हैं कि लोगों को समझना चाहिए, क्या युवाओं के पास इतना धैर्य होना चाहिए? और आखिर धैर्य क्यों हो जो लोग बेरोजगारी में अपना समय काट रहे हैं, इन सब बातों से उनका क्या लेना देना है?
हाँ बिल्कुल, देखिए आपका पहला सवाल ये था, आपने जो इंट्रो शुरू किया कि क्या सरकारी नौकरी सरकार दे सकती है। अगर आप सरकारी नौकरी नहीं दे सकते तो फिर सरकार क्यों? सरकार तो एक व्यवस्था चलाने के लिए बनाया जाता है और सरकार के व्यवस्था में सरकार के कर्मी हैं। अब पूरा देश जिस हिसाब से जा रहा है अनुबंध के आधार पर, टेम्प्रोरी नौकरी के आधार पर, उस हिसाब से देखिए तो झारखंड जो है अग्रणी श्रेणी में आता है। जो अभी मैं आंकड़ा देख रहा था इंटरनेट पर, झारखंड बेरोजगारी के मामले में देश में सातवें स्थान पर है और उससे पहले दो साल पहले ये स्थिति तीसरे स्थान पर थी। स्थिति तो ज़रूर सुधरी है। 2021 में विधानसभा के अंदर जो लेबर मिनिस्टर हैं सत्यानंद भोक्ता, उन्होंने स्वीकार किया था कि पड़ोसी पाँच राज्यों में सबसे अधिक बेरोजगारी झारखंड में है और सबसे कम अभी का जो आंकड़ा है उसके अनुसार छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी है। तो इसके भी देखिए टेक्निकली कई पहलू हो सकते हैं। क्योंकि सरकार बनने से पहले आ, जो विपक्ष में लोग थे उन्होंने घोषणा की थी कि भाई हम बेरोजगारी भत्ता देंगे। तो ये जो आंकड़ा है ये रजिस्ट्रेशन के आधार पर निकलता है। अभी का जो डाटा है उसके अनुसार लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट में करीब सात लाख से अधिक लोग जो है रजिस्टर्ड हैं, जो रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं। तो या तो बेरोजगारी भत्ता लेने के लिए रजिस्टर्ड किए हैं या सचमुच में बेरोजगार हैं, या हो सकता है कि उससे अधिक बेरोजगार होंगे, रजिस्टर्ड कम हुआ है। लेकिन ये तो सत्य है कि आपके विभाग में करीब करीब चार लाख सरकारी पद खाली हैं और आपके पास सात लाख बेरोजगार रजिस्टर्ड हैं। तो इसका मतलब यही है कि आप उनके लिए कुछ कर नहीं रहे हैं, आप उनके लिए कुछ कर नहीं रहे हैं, लेकिन मंच से आप बोल रहे हैं कि भाई अधिकारी या फिर व्यवस्था के लोग मेरा सुन नहीं रहे हैं। सुनेंगे कैसे? एक आदमी के माथे पर दस दस व्यक्ति का काम है। वो क्यों है? क्योंकि आप तो वैकेंसी ले नहीं रहे हैं। आपका कोई विधानसभा का सीट खाली हो रहा है तो आप समय से पहले उस व्यक्ति को जो है मंत्री बना दे रहे हैं और उसके बाद वो विधायक बन रहा है। तो आप अपना व्यवस्था तो देख रहे हैं, लेकिन जिसके व्यवस्था के लिए आप व्यवस्था में बैठे हैं उसके लिए कुछ कर नहीं रहे हैं। तो सवाल तो सबसे बड़ा ये है कि आप दूसरे पर उंगली उठाइएगा। अभी पिछले दिनों जब झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने एचईसी सहित कई मसले को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उसमें एक मसला ये भी था कि बेरोजगारी कैसे दूर होगी, सरकार ने दो करोड़ हर एक साल नौकरी देने का वादा किया था। तो मैंने उनसे पूछा कि आपने भी तो हर साल एक नौकरी देने का वादा किया था, पाँच पाँच लाख नौकरी देने का वादा किया था, तो उस हिसाब से तो बीस लाख आपका भी हो गया, तो आप कहाँ दे पाए नौकरी?
पहले साल पाँच लाख।
तो देखिए सवाल का जवाब तो होता नहीं, फिर उस जवाब को जो है घुमाया जाता है। आपको याद होगा जब दुमका में उपचुनाव हो रहा था तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से सिर्फ एक मिनट मुझे सवाल करने का मौका मिला था और मैंने पूछा था कि नौकरी को लेकर बहुत सवाल उठ रहे हैं, तो उनका भी यही जवाब था कि कौन सा नौकरी, सेंट्रल वाला या स्टेट वाला, किस पर बोलें? बोले आप स्टेट के मुख्यमंत्री, आप स्टेट पर बोलिए। तो फिर उनका गोलमोल जवाब था। इसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का जब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ, फॉलोअप की तरफ से मैं गया और हमेशा फॉलोअप ने पूछा है रोजगार रोजगार का सवाल। तो देखिए अब सत्ता पक्ष और विपक्ष तो इस मसले पर कितना पास है कितना फेल है ये तो जनता तय करेगी, लेकिन हम लोग तो सवाल लगातार उठ रहे हैं जो उठाने चाहिए। चूँकि आप देखिए कि लगातार आंदोलन हो रहे हैं, सड़क पे स्टूडेंट हैं वो सवाल पूछ रहे हैं, हर दिन सैकड़ों फ़ोन कॉल मुझे आते हैं कि आप ट्वीट कीजिए, सरकार से पूछिए, आप रिपोर्ट बनाइए, दिखाइए। लेकिन सुन कौन रहा है? जिस तरह से अब सदन के अंदर भी क्या होगा?
दिखाने से ही क्या होगा, सवालों से कोई मतलब है नहीं, सवालों को उस तरीके से लिया नहीं जाता है, अपने हिसाब का एक जवाब तैयार है। आप स्टेट से पूछेंगे तो बोलेगा कि दो करोड़ वाला से पूछ लो, BJP से पूछो कि दो करोड़ नौकरी कहाँ है, BJP से पूछिएगा तो यहाँ बोलेगा कि पाँच लाख नौकरी जो पहले साल मिलने वाला था वो कहाँ है। तो पब्लिक के पास भी कोई ऑप्शन नहीं है, आप इधर जाएं या उधर जाएं।
नहीं, इस ये ढुलमुल रवैये के बीच बिहार ने एक लैंडमार्क सेट किया है। अब बिहार को दिखाते हुए स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि भाई देखिए, आप आप जिस गठबंधन के तहत खुद को बताते हैं उसी गठबंधन की सरकार वहाँ पर है और वो किस तरह से नौकरी दे रही है, आप क्यों नहीं दे पा रहे हैं, ये तो बताइए। लेकिन अब जिस तरह से झारखंड में चार साल के बाद जो स्थिति बनी है और सरकार को भी लग रहा है कि अब तक चार साल में जो सिर्फ आश्वासन की घूटी पिलाई गई है अब उससे नहीं हो पाएगी। तो सवाल है कि अब क्या होगा? क्या अब उतना समय बचा है कि इतने लोग जो आपसे उम्मीद लगाए बैठे थे बैठे थे, जिस उम्मीद के साथ आपको लाए थे, उसकी उम्मीदों पर आप खरा उतर पाइएगा या नहीं? रही बात यहाँ पर विपक्ष जो भाजपा है, उसके नेता सदन के बाहर या सदन के अंदर या सोशल मीडिया में बेरोजगारी का मसला उठा रहे हैं, लेकिन सेंट्रल में वो भी जाके चुप हो जाते हैं। आप देखिए, कल ही जब राहुल गांधी से पूछा गया कि भाई संसद में जो हमला करने वाला था, तो उन्होंने उसको बेरोजगारी से जोड़ दिया। तो वहाँ पर यहाँ जो सत्ता में पार्टी है वही सेंट्रल में जाकर बेरोजगारी पर बोलती है, लेकिन यहाँ पर फिर चुप हो जाते हैं, और यहाँ जो लोग बेरोजगारी पर बोलते हैं वो सेंट्रल में चुप हो जाते हैं। तो ये मतलब किसी तरह बैलेंस करके यहाँ से लेकर वहाँ तक की सरकार चलाई जा रही है। लेकिन सच्चाई यही है, आ, मुझे लग रहा है कि नौकरी देने के मूड में कोई दिख नहीं रहा है। अब क्यों ऐसा हो रहा है पता नहीं।
लेकिन बात तो मुख्यमंत्री कर रहे हैं, जब जब ए, अभी अपने जो कार्यक्रम हो रहा है उनका मुख्यमंत्री आपके द्वार, सरकार आपके द्वार, माफ़ कीजिएगा, उसमें तो वो बोल ही रहे हैं। पांडे जी, जो टेक्निकल बातें आप बोल रहे हैं, हालांकि जनता उसको समझेगी नहीं समझेगी, कैसे समझना चाहिए, मुझे तो लगता है नहीं समझना चाहिए उसको, तो उन बातों से मतलब होना चाहिए जो वायदे चुनाव के दौरान किया जाता है। मैं आपसे अब ये पूछना चाह रहा हूँ कि आप जो तकनीकी पहलू बता रहे हैं कि इन इन वजहों से जो है सरकारें हाथ अपना खींचती है सरकारी नौकरी में आगे बढ़ने से, तो ये चीज़ें जब वादा करते हैं ये लोग, जब BJP वादा कर रही थी कि दो करोड़ नौकरी देंगे हम, जब JMM और गठबंधन जे वादा ये लोग कर रहे थे कि हम पहले साल पाँच लाख नौकरी देंगे, नियुक्ति वर्ष का जब ये लोग वादा कर रहे थे, तो इन लोगों को समझ में नहीं आता है पॉलिटिकल पार्टियों के ये चीज़ें जो आप आम जनता को समझाने की कोशिश कर रहे थे, क्या इन पार्टियों को नहीं समझ में आती है इन सब बातें?
हर आदमी स्वार्थी होता है इस धरती पर, जानवर तक स्वार्थी होते हैं। आपको जो सुनना है वो सुना दिया और वोट ले लिया। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि जनता को ये समझना होगा और तभी, नहीं तो कोई भी कल झूठा वादा करके आएगा और फिर आपको ये करेगा। आप उनसे पूछिए कि आप कैसे कर सकते।
नहीं नहीं, आप पार्टी पे, आप आप पॉलिटिकल पार्टी पे ही अपना ये पक्ष रखिए, जनता को तो जो इसे समझना है समझेगी। पॉलिटिकल पार्टियां आखिर इस तरीके की जो वायदे करती है, उसका, उसके पीछे क्या ये लोग नहीं समझ पाते हैं कि मैं नहीं दे पाऊंगा, परिस्थितियां ऐसी होंगी?
जो पॉलिटिकल पार्टी वादा करती हैं उनका जो मैनिफेस्टो तैयार होता है उसके पहले ना वित्त विभाग बैठता है और ना विधि विभाग बैठता है।
लेकिन ये लोग तो सब सरकार चलाने वाले लोग हैं ना, सरकार चला चुके हैं, पहली दफा मुख्यमंत्री नहीं बने हैं हेमंत सोरेन, BJP पहली दफा सरकार नहीं बनाई है, तो ये सब तो होते रहता है। इन लोगों को तो अनुभव है काम करने का ना, इन लोगों को तो पता ही है। अब ऐसा थोड़े है कि हम सरकार में रहेंगे तब मालूम चलेगा कि हम नौकरी दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे।
मैनिफेस्टो के समय ये सब ध्यान नहीं दिया जाता, यही मैं कहना चाह रहा हूँ। मैनिफेस्टो बनाते समय या नेता अपने भाषण में इस बात का जिक्र नहीं करते।
मतलब आप ये बोल रहे हैं कि मूर्ख बनाने के लिए मैनिफेस्टो तैयार होता है।
बिल्कुल, क्योंकि 420 का केस हो जाए ना, सुप्रीम कोर्ट ये आदेश दे दे कि जो भी मैनिफेस्टो पूरा नहीं करेगा, जनता उसके जो प्रधान प्रदेश अध्यक्ष होंगे या राष्ट्रीय अध्यक्ष होंगे उन पे 420 का केस होगा और वो सजा के हकदार होंगे। फिर देखिए मैनिफेस्टो टनाटन आएगा और नेता भी अच्छी तरीके से बोलेंगे, वही बात बोलेंगे जो कर सकेंगे। नहीं तो फिर ऐसी बोलते रहेंगे कि आप हमको वोट दीजिए, बोलेगा दस लाख, दूसरा कोई जाएगा उसी मंच से कहेगा हमारी सरकार आएगी तो हम 20 लाख नौकरी देंगे।
बिहार में यही हुआ था,
नहीं नहीं, एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको बता रहे हैं सनी, ये जो राजस्थान का जो इलेक्शन हुआ, प्रधानमंत्री जो कि पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं, कोई स्टेट के तो है नहीं, वो वहाँ जा कर के बोल रहे हैं कि मोदी की गारंटी है साढ़े चार सौ में सिलेंडर हम देंगे, पाँच सौ में सिलेंडर वहाँ अशोक गहलोत दे रहे थे।
गैस का दाम बोल दिए कि कम
ये मोदी जी गए और बोले कि मेरी सरकार यानी कि BJP जब राजस्थान में आएगी तो साढ़े चार सौ में सिलेंडर मिलेगा। congress एक कदम और नीचे आई और congress बोली कि हम चार सौ में सिलेंडर देंगे। वो congress झारखंड में भी है सत्ता में, यहाँ पे यहाँ पे नहीं बोल रही है कि हम चार सौ में सिलेंडर देंगे। प्रधानमंत्री पूरा देश चला रहे हैं लेकिन पूरा देश को साढ़े चार सौ में सिलेंडर नहीं दे रहे हैं। तो एक तरीके से कैसे पब्लिक को अपने झांसा में ले करके अपने पक्ष में वोटिंग कराए।
नहीं नहीं, इसका
हम्म तो देखिए, ये एक यही BJP जो प्रधानमंत्री हैं और जिस पार्टी के वो नेता हैं, वही BJP दिल्ली में अरविंद केजरीवाल पर हमेशा यही आरोप लगाती रही कि फ्री की रेवड़ियां बांटकर जो है ये मतलब गलत आदत जनता को लगाया जा रहा है। और वही खुद रेवड़ियां बांटने जैसा ही वो बोल रहे हैं कि भाई आप समझिए कि आज ही मैं अधिकार है, आज ही मैं गैस सिलेंडर खरीदा तो नौ सौ अस्सी रुपये अभी रांची में है उसका।
हालांकि ये रेवड़ी नहीं है, अधिकार है लोगों का।
आप समझिए कि आप वहाँ पाँच सौ में देंगे तो पाँच सौ रुपया प्रति सिलेंडर तो सरकार अपने खाते से देगी।
जबकि होना ये चाहिए था कि आप और क्या कुछ कर सकते हैं। तो लेकिन है कि अब चुनाव में एक नई परिपाटी बन रही है कि भाई कोई एक चीज़ ऐसा दिखा देना है कि जिससे जनता आकर्षित हो जाए। वही प्रधानमंत्री ये नहीं बोल पाए कि भाई राजस्थान में जो बेरोजगारी का दर है उसे हम कैसे ठीक करें, उसके लिए यहाँ की सरकार रोज़गार देगी, केंद्र की सरकार रोज़गार देगी, नौकरी देगी। और यही वजह है कि स्वरोजगार और तम स्टार्टअप जैसी बातें करके रास्ते को डाइवर्ट किया जाता है। मुख्य मुद्दा यही है कि आप
अब तो ब्रांडिंग किया जा रहा है, बीए चाय वाला। अब आपको मानसिक तौर पे इसके लिए तैयार कराया जा रहा है कि आप चाय बेचिए। चाय बेचना कोई अपराध नहीं है, शर्म की बात भी नहीं है, अपना घर चलाने के लिए आदमी कुछ भी कर सकता है। लेकिन अगर आप इसको ब्रांडिंग करेंगे कि ग्रेजुएट हो फिर भी चाय बेचो, सारा ग्रेजुएट से आप चाय ही बेचवाएंगे, और इसी तरीके की अगर आप व्यवस्था डेवलप कर रहे हैं आप सारे लोग, तो आप समझिए कि किस दिशा में जा रहा है। और युवाओं को क्या है, कोई आता है पाँच लाख नौकरी हम देंगे, दस लाख हम नौकरी देंगे, और झंडा सब लोग ढोरने लगता है।
देखिए, ये तो सत्य है कि सभी को सरकारी नौकरी नहीं दी जा सकती, एक परसेंट लोगों को दिया जा सकता है। लेकिन आप हम लोग झारखंड में खड़ा होकर बात कर रहे हैं तो झार वही मैं बोल रहा हूँ कि झारखंड में जो सरकारी आंकड़ा है, जो सरकार के तरफ से ही जारी है कि भाई करीब साढ़े तीन लाख चार लाख जो है पद खाली हैं और सात लाख के आसपास रजिस्टर्ड बेरोजगार है।
जो रिक्तियां हैं उस पर तो काम हो।
आप समझिए कि हर एक दो में से एक व्यक्ति को रोजगार उस हिसाब से सरकारी नौकरी मिल सकती है। और ये वैकेंसी रहने के बाद ही व्यवस्था में अव्यवस्था हो रहा है। क्राइम जो है लगातार बढ़ रहा है, सरकार जो है उस जो चाह रही है सरकार जो भी व्यवस्था में आए उस हिसाब से काम नहीं हो पा रही है। क्यों नहीं हो पा रही है? क्योंकि आप जो है टेम्प्रोरी किसी को एक साल के लिए रख रहे हैं, फिर उसे निकाल दे रहे हैं, फिर वो लोग आंदोलन कर रहे हैं सड़क पे निकल कर। अभी देखिए शिक्षा विभाग से 2000 लोगों को एक साथ निकाल दिया गया और कहा जा रहा है कि आप फिर से परीक्षा दीजिए और फिर से आइए। अब समझिए कि अब किसी का
मुख्यमंत्री ये भी बोल सकते हैं कि हम कोढ़ साफ कर रहे हैं। आपको याद होगा कि वो पूरा निविदा पे जो व्यवस्था है कॉन्ट्रैक्ट पे, उसको एक कोढ़ बोले थे कि ये व्यवस्था ही सीएम हेमंत को नहीं पसंद है।
हाँ।
लेकिन अभी हाल क्या है?
देखिए, शुरू से जब भी जब से सत्ता में आए ये सरकार बनी है, तब से इसके नेता यही बोलते रहे कि भाई ये पुरानी सरकार का पाप है, हम लोग उसे साफ कर रहे हैं। आप अगर पुरानी सरकार का पाप बोल रहे हैं और आप जो अभी तक जितनी नौकरी दिए, नियुक्ति दिए, वो जो गिना रहे हैं वो तो पाप को ही पुण्य बता रहे हैं आप। आप देखिए जितनी भी नियुक्तियां हुई है उसमें से ज़्यादातर तो वैकेंसियां रघुवर दास की सरकार में आई थी और इस सरकार में बस सिर्फ ज्वाइनिंग लेटर बांट कर फोटो खिंचाई की रस्म अदायगी हो रही है। आप जो वैकेंसी निकाल रहे हैं वो परीक्षा हो कहाँ रहा है? वो तो परीक्षा टल रहा है, डेट पर डेट मिल रहा है। और यही वजह है कि आंदोलन करना पड़ रहा है छात्रों को। और यही वजह है कि आप देखिए कि आदिवासी छात्रावास के छात्र भी मुखर होकर बोल रहे हैं और वो बोल रहे हैं कि हम बोलना नहीं चाह रहे थे, लेकिन स्थिति ऐसी हो गई कि बोलना पड़ रहा है। अब भी समय है, आप चेत जाइए।
दो सवाल मेरे जहन में और आ रहा है सनी और मनोज पांडे जी, दोनों दो दो सवाल आप लोगों से पूछेंगे, उसके बाद समाप्त करेंगे।
नहीं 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 नहीं, पहले सवाल से पहले दर्शकों को क्लियर हो जाए।
पहले सवाल सुन लीजिए कि
मैं ट्रिक बताता हूँ कि कैसे 420 करते हैं नेता, और इसको आसानी से थोड़ा समय दीजिए। प्रधानमंत्री मोदी ने क्या देखा कि पहले गहलोत जी दे रहे थे सिलेंडर, उससे पचास रुपया कम कर देना है। सिस्टम क्या है, उतना बड़ा स्टेट है पर वहाँ पे हाउस होल्ड बहुत कम है सिलेंडर का। दूसरी बात, सरकारी जो ये गैस पाइपलाइन बिछ रहा है वहाँ सब जगह फटाफट काम करवाना है, ये उनका पहले से मोटो रहा है। तो सिलेंडर उपभोक्ता कितने बचेंगे? बहुत कम।
ये सिलेंडर की बात एग्जाम्पल के लिए था पांडे जी, नौकरी पे बातचीत करते हैं।
नहीं, अब वो नहीं, और दूसरी हाँ नौकरी पे जैसे हेमंत सोरेन जी, हेमंत सोरेन जी ने क्या कहा था कि हमारी सरकार आएगी ढाई हजार रुपया हम देंगे आपको विकलांगों को, और चूल्हा खर्चा देंगे। वो सब क्यों बंद हुआ? पैसे के चलते। नहीं तो हेमंत जी को क्या लगता है, अच्छा है जनता में बेरोजगारी भत्ता देंगे, पहले हुआ मंथ में देंगे, फिर हुआ कि ईयर में देंगे, वो भी नहीं मिला। क्यों? ये सब सिर्फ और मनी। और आज जो मुख्यमंत्री हर जगह कहते फिर रहे हैं कि मेरा एक लाख छत्तीस हजार करोड़, जब से झारखंड गठन हुआ उस समय का पैसा से वो मांग रहे हैं कि भैया इस समय का पैसा है, अगर इतना हो जाए तो सात पुश्त बैठ के हम खिला सकते हैं, इतना पैसा आ जाए। तो ये चीज अब
चलिए अब, अब सवाल ले लेते हैं। सवाल यह है कि शीतकालीन सत्र चल रहा है, सोमवार को फिर यानी कि कल जो है सदन में सारे लोग पहुंचेंगे, BJP भी पहुंचेगी। युवाओं के मुद्दे पे क्यों वो मुखरता से नहीं बोल पा रही है? वजह जो पहला सवाल था मेरा वही अब फिर से एक बार दोहरा रहे हैं कि आखिरकार जब युवा आक्रोशित हैं तो क्या BJP को डर है कि हम वो डाटा नहीं दे पाएंगे? क्योंकि BJP की तरफ से तो कोई खुल के अब तक ये नहीं बोल पा रहा है, चाहे बाबूलाल जी हों या फिर अमर बाउरी जो नेता प्रतिपक्ष हैं कि ठीक है हेमंत सोरेन नहीं दिए, अब तो चुनाव में लोग जा रहे हैं कि हम आएंगे तो इतना देंगे। एक इस तरीके का कोई डाटा भी तो नहीं दे पाने की स्थिति में है।
उसके पीछे है कि झारखंड की जनभावना उन्होंने देख लिया कि खतियान आधारित है, इसलिए हेमंत जी सत्ता में है। तो अब क्या वो खतियान आधारित घोषणा कर सकते हैं? हालांकि आज मेरी बातचीत में अमर बावरी ने ये कह दिया भले कि हम आएंगे तो अब खतियान आधारित ही देंगे, अगर झारखंड की यही इच्छा है तो हम खतियान आधारित ही नियोजन नीति बनाएंगे। लेकिन पिछली सरकार वो अपना आंकड़ा दिखाती है कि हमने इतना दे दिया नौकरी, एक लाख से अधिक लोगों को नौकरी दिया, और जो आज भी तक भी बढ़ रहा है वो हमारा ही then है। तो उनके पास कहने के लिए कुछ है, इनके पास अभी कहने के लिए कुछ नहीं है। लेकिन आप इस बात को समझिए, मुखर कब होगा? जब जिसमें स्पष्टवादी होगी, स्पष्टता होगी कि भैया हम इस सिस्टम से नौकरी देंगे। वो सिस्टम क्या होगा वो बताने में असक्षम है। बाबूलाल मरांडी ने हालांकि अभी तक आठ सभा में ये चीज़ बोल दी है कि हम पहले साल में झारखंड में जितने रिक्त पद हैं उसको भर देंगे।
ये वो लगातार आठ सभा में कह दिए।
नहीं, बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं कि रिक्तियां भरने की बात बाबूलाल बोल रहे हैं, संख्या नहीं गिना रहे हैं कि पीछे न पड़ जाए। जैसे अभी लोग पूछते हैं कि भाई पाँच लाख नौकरी का क्या हुआ।
हाँ तो तो रिक्ति तो उस हिसाब से साढ़े तीन लाख है, तो वो लोग पाँच लाख बोल रहे थे, तो डेढ़ लाख कम बोल रहे हैं बाबूलाल, यही है। अब तो फिर चूंकि बाबूलाल को एक बार कसौटी पर कसा गया है जब झारखंड अलग हुआ था, और चूंकि वो पहल राज्य में पहली बार मुख्यमंत्री बने, और कोई भी राज्य जब बनता है और पहला जो काम होता है तो हमेशा उसका नाम रहता है, तो उस हिसाब से उस समय बाबूलाल का बहुत नाम हुआ था कि रिंग रोड बनवाए, झारखंड में सड़कों का जाल बिछ गया, बिजली पहुंचा। चूँकि नया स्टेट था, पैसा मिल रहा था, उस हिसाब से काम हो रहा था। उसके बाद कभी स्थिर सरकार बनी नहीं और स्थिर ही सरकार रही। रघुवर दास की सरकार पाँच साल स्टे की, उससे पहले हेमंत सोरेन की सरकार चौदह महीना की थी, उसमें भी उन उनके काम की तारीफ होती थी, कई कई कामों की अभी तक तारीफ होती है कि हेमंत सोरेन के जो चौदह महीना की सरकार थी उस वो वो बहुत अच्छा चला। उसके बाद रघुवर दास की सरकार के काम के अलग अलग तरीके से उसका जो है मायने मतलब निकाले जाते हैं। अब हेमंत सोरेन की सरकार के चार साल पूरे हो गए हैं, तो चार साल में तो खुद से सरकार ही बोल रहे हैं कि हम दो साल कुछ कर ही नहीं पाए। जैसे सरकार बनी कोरोना में फंस गए, उसी से निपटने में पूरा सिस्टम लग गया। तो अब बाकी रहा जो दो साल, उसमें जो काम हुआ उस हिसाब से इस सरकार का आकलन होना चाहिए। तो उस हिसाब से भी आकलन अगर कीजिएगा तो मुझे लगता है कि जो उम्मीद थी उस उम्मीद पर उस हिसाब से तो खरा नहीं उतर पाई सरकार।
एक आखिरी सवाल अब है, और सवाल यही है कि अब जब एक साल का समय बचा है और हेमंत सोरेन अपने भाषणों में ये बार बार बोल रहे हैं कि फिर से हम नौकरी देने जा रहे हैं, वैकेंसी निकालने जा रहे हैं, जो आप बीच में बोल रहे थे कि क्या सरकार के पास समय है, तो आपको क्या मान करके आप चल रहे हैं कि सरकार के पास एक साल का तो बहुत उपयुक्त समय है, किया जा सकता है, तो किस तरीके से इसको देख रहे हैं आने वाले साल में?
देखिए, मुझे लगता है कि सरकार पहले चाह रही कि <coughs> 1932 को पहले पास कराया जाए सभी जगह से, और 1932 को ही नियोजन से जोड़ा जाए, और उसके बाद
एक साल तो बीत गया सन्नी, वो तो संभव मुझे नहीं लग रहा है कि इस सरकार में होता हुआ दिख रहा है।
सरकार कह रही है कि मेरे पास जितनी शक्ति थी और जितना कुछ किया जा सकता था अपने हिसाब से किए और हम ऊपर भेज दिए हैं। अब फिर से जो देखिए कल से विधानसभा का सत्र फिर से शुरू होना है, तो अब इस सत्र में फिर पास होगा, उसके बाद फिर आगे क्या होता है उस पर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। लेकिन जो वर्तमान स्थिति है उस हिसाब से लग रहा है कि सरकार भी चाह रही है कि अधिक से अधिक लोगों को नौकरी दिया जाए, क्योंकि यही फिलहाल झारखंड में सबसे बड़ा मुद्दा हो गया है, और इस मुद्दे को कैसे कम किया जाए, छोटा किया जाए, इस पर मुझे लगता है कि पूरा सिस्टम का फोकस हुआ है फिलहाल।
पांडे जी, दो चुनाव सामने है, लोकसभा का और फिर स्टेट का इलेक्शन होगा, क्या सरकार के पास जो एक साल का समय है वो पर्याप्त है उन वादों को पूरा करने के लिए जो युवाओं से हेमंत सोरेन और गठबंधन के लोग किए थे?
नहीं, नौकरी की संख्या बहुत सरकार चाहेगी तो आठ से दस हज़ार दे सकती है, तब तक फिर इलेक्शन आ जाएगा विधानसभा का, क्योंकि सिस्टम है हर चीज़ का। नोटिफिकेशन होगा, इतना दिन फॉर्म भरने का समय मिलेगा, उसके एक महीना में आएगा, सेंटर अलॉटमेंट के पंद्रह दिन पहले आपको मिल जाएगा एडमिट कार्ड। ये सब करके अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो सरकार पूरी ताकत भी लगा लेगी तो आठ से दस हज़ार से ऊपर नौकरी नहीं दे पाएगी।
कैसे आप ये बोल रहे हैं तब जबकि मुख्यमंत्री खुद बोल रहे हैं कि हम साठ हज़ार नौकरियों का जो है फिर से निकालने जा रहे हैं।
सिस्टम आप तोड़ नहीं सकते, आपको पता है।
सरकार के पास तो इतना है मैन पावर कि वो चाह ले तो दो महीने के अंदर लाखों नौकरियां दे सकती है, इसमें क्या दिक्कत?
नहीं है, नहीं, no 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 no, आपको जो एक समय है कि आज अगर आप नोटिफिकेशन निकालते हैं तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि परसों दोपहर शाम तक ही भरे जाएंगे।
बिहार ने तो साबित किया ना।
हर चीज़ का सिस्टम है कि एक महीने का आपको टाइम देना है, सेंटर अलॉटमेंट के पंद्रह दिन पहले एडमिट कार्ड आ जाना है। उस हिसाब से बिहार में एक क्या है आप इस समझिए, बिहार में जो पहले वहाँ शिक्षक नियुक्त थे उनको राज्यकर्मी का दर्जा जोड़ा गया, इसलिए वो नियुक्ति या वैकेंसी बड़ा दिखा रहे हैं। वही वो, हाँ, लेकिन है तो वह, हाँ, तो वो।
वो बहुत कम था पांडे जी, पच्चीस हजार का ही संख्या था। सरकार अगर चाह ले तो सरकार के पास इतने मैन पावर हैं, सिस्टम है कि वो लाखों नौकरियां चुटकी बजाकर दे सकती है। लेकिन युवा जो निराश और हताश हैं वो फिर से जो है उम्मीद उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं जैसा कि 2019 में जब हेमंत सोरेन बोलते थे और जब वो कहते थे कि आप चिंता मत करो, मैं जब आऊँगा तो आपकी सारी समस्याओं का समाधान करूँगा। अब जब चार साल के बाद इसी तरीके की बातें जब हेमंत सोरेन करते हैं अपनी सभाओं में, तो युवाओं को वो भरोसा नहीं हो पा रहा है। ये जो लैकिंग हुआ है भरोसे का, जो भरोसा में जो वजन जो हेमंत सोरेन की बातों का था, वो जिस तरीके से युवा काफ़ी उम्मीद के साथ देखते थे, उस पर काम करने की ज़रूरत है। और ये तभी फिर से 2019 वाली सिचुएशंस में हेमंत सोरेन और पूरा गठबंधन आ पाएगा जब हेमंत सोरेन की सरकार युवाओं को नौकरी ज़्यादा से ज़्यादा कम समय में दे पाएगी। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe.